नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे Sushant singh rajput को दोस्तों ख़त्म करने की कोशिश उस टाइम पर की गई जिस टाइम पर Sushant singh rajput जिंदा थे। जी हां, ये तो हम सभी जानते हैं कि Sushant singh rajput को 14 जून को ख़त्म कर दिया गया, लेकिन एक सच्चाई इसके पीछे की वो भी है जिसके बारे में आपको आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। और दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि Sushant singh rajput को कितने शातिर तरीके से बहुत बड़ी प्लानिंग करके तब जाकर के ख़त्म किया गया था। जी हां, आपको बता दें Sushant singh rajput का इस दुनिया से जाना दोस्तों यूं ही अचानक से घटित होने वाली कोई घटना नहीं थी, बल्कि Sushant singh rajput को बहुत ही बड़ी प्लानिंग के तहत खत्म किया गया था। और तो और मैं आपको बता दूं कि जब Sushant singh rajput इस दुनिया को छोड़कर जा चुके थे, ऐसा पूरी दुनिया को लग रहा था, उस टाइम पर भी दोस्तों Sushant singh rajput जिंदा थे। और खबर ये भी थी कि Sushant singh rajput की उंगलियों को उस टाइम पर भी मूवमेंट करता हुआ पाया गया था जिस टाइम पर Sushant singh rajput के घर में पुलिस वाले आ चुके थे। सुशांत की उंगलियां हिल रही थीं और उस टाइम पर दोस्तों एक पुलिस वाले ने उस उंगली पर कपड़ा डाल दिया, ये सोच करके कि किसी का ध्यान उस उंगली पर ना जाए, वरना शायद Sushant singh rajput को बचाने की कोशिश की जाएगी और फिर मुजरिम पकड़े जाएंगे। बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे Sushant singh rajput केस में बड़े ही शातिर तरीके से खेल खेला गया। दोस्तों, ये तो मैं आप हम सभी जानते हैं कि Sushant singh rajput केस में महाराष्ट्र की पुलिस पर कई तरह के सवालिया निशान उठे थे। साफ साफ कहा गया था कि महाराष्ट्र की पुलिस सबूतों को मिटाने की कोशिश कर रही है। अब दोस्तों, जो खबर मैं आपके लिए लेकर के आया हूं, इसे जानने के बाद आपको ये एहसास हो जाएगा कि Sushant singh rajput केस में रियल में ही सबूतों को मिटाने की कोशिश की गई। जी हां, आपको बता दें Sushant singh rajput के घर में दोस्तों जिस टाइम पर पुलिस वाले पहुंचे थे उस टाइम पर काफी सारे ऐसे सबूत थे जिससे ये पता किया जा सकता था कि आखिर Sushant singh rajput को किसने खत्म किया, लेकिन ऐसा नहीं हो सका तो इसके पीछे महाराष्ट्र की पुलिस की विफलता रही। और तो और मैं आपको बता दूं कि Sushant singh rajput के घर में जिस टाइम पर पुलिस वाले पहुंचे थे उस टाइम पर भी दोस्तों Sushant singh rajput के अंदर अभी जान बाकी थी। तभी तो देखा गया था कि Sushant singh rajput अपनी उंगलियों को हिलाने का प्रयास कर रहे थे और उसके बाद दोस्तों सुशांत की हिलती हुई उंगलियों पर तुरंत ही कपड़ा डाल करके और उंगलियों को दबाने की कोशिश की गई ताकि Sushant singh rajput की हिलती हुई उंगली को कहीं Sushant singh rajput के घर का कोई या फिर सुशांत की बहनें ना देख ले। जिसके बाद तो Sushant singh rajput इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए चले गए और फिर Sushant singh rajput को इंसाफ भी नहीं मिला। अब मैं आपको बता दूं कि Sushant singh rajput की वो उंगलियों की हिलती हुई वीडियो भी दोस्तों सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी, जिसमें दिखाया गया था कि Sushant singh rajput को बेहद ही शातिर तरीके से सोच समझ करके खत्म किया गया और Sushant singh rajput के घर में के भी कुछ ऐसे लोग थे जो कि Sushant singh rajput का भला चाहते ही नहीं थे और इसी वजह से सुशांत की उंगलियों पर कपड़ा डाला गया। दोस्तों, अगर इस केस में एक बार फिर से सीबीआई अच्छे से जांच करेगी तो यकीन मानिए कि आज भी Sushant singh rajput केस में सॉल्व होने वाली बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं जिस पर सीबीआई की अभी तक नजरें नहीं गई हैं। अगर सीबीआई इस केस में अच्छे से काम करेगी तो यकीन मानिए Sushant singh rajput को आज भी इंसाफ मिल सकता है और सुशांत का केस आज भी सॉल्व हो सकता है। बस ज़रूरत है तो हम सभी Sushant singh rajput के फैंस को मिलकर के आवाज़ उठाने की जस्टिस फॉर एसएसआर कहने की। इसलिए आप सभी कमेंट में जरूर लिखना जस्टिस फॉर एसएसआर और सुशांत के लिए न्याय की लड़ाई हमेशा लड़ते रहना है। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।